जय माता दी। साथियों, आज दर्शन करते हैं माँ कामाक्षी के, कामाक्षी अम्मा मंदिर के। यह मंदिर कांचीपुरम में चेन्नई से लगभग 75 किलोमीटर की दूरी पर है। यह मंदिर कामकोटि पीठ भी कहलाता है। माँ कामाक्षी प्रकृति सुंदरता, शांति, समृद्धि, स्वास्थ्य, संतति और संतुलन की देवी हैं, जैसे पूर्वी भारत में माँ कामाख्या हैं। यह मंदिर अपनी वास्तुकला और इतिहास के लिए प्रसिद्ध है। मंदिर परिसर में Bhagwan Vishnu का दिव्य देश भी है। Bhagwan Vishnu जो तिरुक्कालवनूर कहलाते हैं, Bhagwan Vishnu का वाराह रूप है और माँ कामाक्षी के भाई हैं। इस शक्तिपीठ में शिव सती कथा प्रसंग के अनुसार माँ की नाभि गिरी, इसलिए इसे नाभि पीठ भी कहलाते कहते हैं। और कहा जाता है कि यह मंदिर धरती के पूर्वी गोलार्ध का केंद्र है। यह मंदिर पल्लव शासकों ने बनवाया, फिर चोल और विजयनगर शासकों ने इसे बढ़ाया। कामाक्षी मंदिर 5 एकड़ भूमि पर फैला है। मंदिर में पहले 100 स्तंभों वाला हॉल, फिर 4 स्तंभों वाले हॉल के बाद गर्भगृह है। माता कामाक्षी यहाँ श्री माता त्रिपुर सुंदरी कहलाती हैं। गर्भगृह में माँ की मूर्ति स्वयंभू है और माँ padmasana में बैठी हुई मुद्रा में है। कामाक्षी माँ का कन्या रूप है। गर्भगृह Gayatri Mandap कहलाता है। कामाक्षी माँ की चार भुजाओं में गन्ने का धनुष, कमल, पाश और अंकुश हैं। माँ के साथ एक तोता है। माथे पर अर्धचंद्रमा सुशोभित है। माँ के साथ आठ वाग्देवी हैं। माँ को सुंदर साड़ियों और श्रृंगार से सजाया जाता है। गर्भगृह में एक चांदी का स्तंभ है, जिसमें एक छेद है, जो नाभि का प्रतीक है। पाषाण पर बना Sri chakra ताजे कमल के फूलों से ढका रहता है। मुख्य मूर्ति के बाईं ओर अरूप लक्ष्मी और वाराही हैं और दाईं ओर विष्णु भगवान और स्वरूप लक्ष्मी हैं। गर्भगृह के द्वार को बिल्व द्वार कहा जाता है। मंदिर में पहले सोने की खड़ी हुई मुद्रा में माँ की मूर्ति थी, जो मुस्लिम आक्रमणों से बचाने के लिए Thanjavur ले जाई गई। मंदिर के भव्य गोपुरम हैं जिनमें पौराणिक कथाएँ उकेरी हुई हैं। एक भव्य सुनहरा ध्वज स्तंभ है। लोक कथाओं के अनुसार मंदिर में श्री यंत्र आदि शंकराचार्य जी ने स्थापित किया। उन्होंने माँ की आराधना में सौंदर्य लहरी लिखी, जिससे पहले माँ का रौद्र रूप था, फिर वह शांत हुआ। पौराणिक कथाओं के अनुसार देवता भांडकासुर से त्रस्त थे। उन्होंने उस असुर से छुटकारा पाने के लिए माँ की तपस्या की। माँ प्रकट हुई और भांडकासुर का वध किया। कामाक्षी मंदिर में माँ की मूर्ति तीन रूपों में दिखती हैं, स्थूल, सूक्ष्म और शून्य। भगवान शिव ने माँ कामाक्षी की चारों युगों में तपस्या की। ऋषि दुर्वासा अवतार में उन्होंने Sri chakra स्थापित किया और सौभाग्य चिंतामणि कल्प या दुर्वासा संहिता लिखी, जिसके अनुसार कामाक्षी मंदिर में आज भी पूजा होती है। माता कामाक्षी ने यहाँ मिट्टी का शिवलिंग बनाकर भगवान शिव की आराधना की। माता की आराधना यहाँ दशरथ जी ने भी की और पुत्र कामना के लिए यज्ञ करवाया। माँ कामाक्षी इक्ष्वाकु कुल की कुलदेवी हैं।
मंदिर परिसर में Bhagwan Vishnu के Hayagriva Avtar का मंदिर भी है। मंदिर में पूजा गौ पूजा और गज अर्थात हाथियों की पूजा से आरंभ होती है। मंदिर के पास ही आदि कामाक्षी मंदिर है। आदि कामाक्षी मंदिर में माँ चतुर्भुज रूप में है। वहाँ हमने आदि कामाक्षी मंदिर में विधिवत पूजन किया और इस मंदिर में नाग पूजन का भी विशेष स्थान है। मंदिर में उत्सव की सजावट थी, केले के वृक्ष और फलों से मंदिर में सजावट की गई थी। कामाक्षी मंदिर में मासी पूजन, ब्रह्मोत्सव जो दस दिन चलता है। ब्रह्मोत्सव में माँ को एक दिन सोने के शेर की सवारी, एक दिन चांदी के रथ की सवारी कराई जाती है। फिर पूर्णिमा के दिन भक्त और माँ की उत्सव मूर्ति को पवित्र कुंड में स्नान कराया जाता है। इसके अलावा मंदिर में नवरात्रि, शिव कामाक्षी विवाह, जिसमें माँ को नौका विहार भी कराया जाता है। शंकर जयंती, वसंत उत्सव धूमधाम से मनाए जाते हैं। शुक्रवार के दिन माँ कामाक्षी के मंदिर में श्रद्धालुओं की बहुत अधिक भीड़ होती है। माँ कामाक्षी सज्जनों की रक्षा करें। साथियों, please like, share and subscribe this channel और ऐसे ही दिव्य स्थानों के दर्शन करते रहिए। जय माता दी।